नमस्कार, मैं जितेंद्र जैन और आप देख रहे हैं खबर समय जगत। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा तरीन खबरों पर।
भोपाल भोपाल के मसाला रेस्टोरेंट में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मालाखेड़ी निवासी कमल यादव ने आरोप लगाया है कि उसके साथ जमीन को लेकर धोखाधड़ी की गई है। मेरी भूमि जिसका अनुबंध दिनांक अट्ठाईस नौ दो हज़ार बाईस को निष्पादित किया गया था, उसकी प्रतिलिपि करीब तीन से चार दिन बाद भूमि विक्रेता कमल पुत्र छोटेलाल यादव को क्रेता पंकज कुमार साहू ने अपने कार्यालय में बुलाकर दी। उसमें त्रुटि पाई गई तो उसी समय क्रेता से कहा कि अनुबंध में आपके द्वारा हेराफेरी की गई है, इसमें तो पूरी जमीन मात्र तिरसठ लाख रुपए में विक्रय करना दर्शाया गया है। तभी पंकज कुमार साहू ने कहा कि दस्तावेज टाइपिंग करते समय गलती हो गई होगी, इसकी शिकायत मैंने पुलिस में की, जिस पर सुनवाई नहीं हो रही है। उल्टे पुलिस द्वारा मुझे डराया धमकाया जा रहा है।
आपका नाम बताइए,
मेरा नाम कमल यादव।
क्या मामला है?
सर, मेरे साथ में कूट रचित कर धोखाधड़ी की गई है। दीपम एसोसिएट के भागीदार पंकज साहू एवं मनीष राय, इन लोगों ने मेरी ज़मीन का सौदा तिरसठ लाख रुपए प्रति एकड़ में किया गया था और इसके बाद में उन्होंने मेरे साथ कूट रचना ये की, उन्होंने मुझे जो पेपर दिए, तीन चार दिन बाद पेपर दिए थे, तो उसमें तिरसठ लाख रुपए प्रति एकड़ दर्शाया गया और जो एग्रीमेंट कागज़ उनने वहाँ रजिस्ट्रार कार्यालय में जमा करवाए अनुबंध उसको, तो उसमें मात्र तिरसठ लाख रुपए में ही उनने पूरी ज़मीन का सौदा होना दर्शाया गया। उन्होंने तीन चार दिन बाद मुझे काफ़ी दी एग्रीमेंट की, हम लोगों ने पढ़ा देखा और उनसे कहा कि भैया आपने ये गलत लिखा है, तो वो बोले, कहने लगे ये टाइपिंग करते समय मिसप्रिंट हो गया है, इसको हम सुधरवा देंगे। अपना सौदा कहने लगे एक करोड़ चौबीस लाख ग्यारह हज़ार का है, आप इससे निश्चिंत रहिए, ऐसा उन बोल बोला उनने। मैंने उनसे बार बार भी कहा कि सर ये आप आपका एग्रीमेंट इसको सुधरवाइए, उन्होंने मेरी बात पे ध्यान नहीं दिया और बीते करीब पंद्रह अठारह महीने करीब हो गए, जब बार बार मैंने उनसे कहा, अब वो मुझे धमकी देते हैं कि वो तो तुम्हारा सौदा तिरसठ लाख रुपए में ही हुआ है। और इसकी शिकायत के लिए मैंने आवेदनों की कागज़ों की जांच करवाने के लिए थाना प्रभारी महोदय को दस तारीख दस छः को आवेदन दिया, बाईस छः को पुलिस अधीक्षक महोदय को दिया और पाँच तारीख को आई जी मैडम को लिखित शिकायत की गई।
तो आवेदनों पर कुछ हुआ, सुनवाई हुई नहीं हुई?
जी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, अन्यथा मेरे इस अनुबंध के गवाह सुधीर वर्मा।
अब आप चाहते क्या हैं?
मैं सर ये कागज़ों की निष्पक्ष जांच चाहता हूँ, जो दोषी हों उन पर कड़ी कार्रवाई की जावे।
आपका नाम बता दीजिए।
मेरा नाम कमल यादव,
यादव जी, कहाँ का मामला है?
ये ग्राम मालाखेड़ी, नर्मदापुरम।
का मामला है सर।
भोपाल से खबर समय जगत के लिए शक्ति भारती की report.
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.